बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम। Fun with shahnaz में आपको खुश आमदीद कहती हूँ और अपनी नई वीडियो के साथ हाजिर हुई हूँ। आज हम थोड़ा सा चेंज करने के लिए अपना मूड चाह रहे थे, तो आज मैं PAINTING कर रही हूँ। PAINTING में मैंने कपड़े के ऊपर मैंने ट्रेस कर लिया है और ट्रेस करने के साथ ही अब हम PAINTING शुरू करेंगे। ये हमारा फ्लावर है, इस फ्लावर को हम रेड करेंगे। जी, मैंने आपको बोला कि हम फ्लावर को रेड करेंगे, तो फ्लावर को रेड करने के लिए सबसे पहले हम थोड़ा सा बीज का बनाते हैं। अच्छा, बीज के बनाने से पहले मैं आपको सोच रही थी कि मैं कोन लेकर आई हूँ आपके आपके लिए मैं कोन लेकर आई हूँ। तो आज हम थोड़ा सा पहले कोन से काम कर लें। कोन से काम करने का मकसद ये कि आउटलाइन हम कोन से बनाते हैं। तो ये हमारे पास गोल्डन कोन रखी हुई है और कोन के साथ ही हम आउटलाइन गोल्डन की बना रहे हैं। सही है, नजर आ रहा है आपको? इसलिए कि हमने तो फ्लावर की जो PAINTING सीखी है वो हमने फिल, पूरे फिल करने वाली सीखी है। आउटलाइन जो हम कोन से बनाते हैं वो हमने नहीं सीखी। तो मैं ये देखें को अब ये जो बीच का हिस्सा है उसको, उसकी भी आउटलाइन में गोल्डन कोन जो मेरे पास है उससे बना रही हूँ। सही है, बन रही है ना, नजर आ रहा होगा आपको और समझ में भी आ रहा होगा आपके। ये देखें, अब ये यहाँ से ज़रा सी थोड़ी सी निकल गई तो मैंने कहा इसको मैं डबल कर दूं ताकि आपको बहुत वाज़े तौर पे समझ में आ जाए। सही, ये देखें हो गया। हमारी कौन से जो आउटलाइन थी वो तकरीबन पूरी हो गई है। और वो पूरी होने के साथ ही अब मैं लीफ की भी लीफ की भी आउटलाइन इसी से गोल्डन से बना रही हूँ। बन गई। अच्छा, अब हमारे पास ये बर्ड्स हैं, बर्ड्स की भी आउटलाइन मैंने गोल्डन ही से बना ली। देखें, गोल्डन से ही बनाई है हमने। गोल्डन से बनाने के साथ ही आपको काम भी वाज़े तौर पे नज़र आ रहा होगा।
अब ये जब हम गोल्डन से आउटलाइन बना रहे हैं ना, तो इसलिए बना रहे हैं ताकि ये सूखने के बाद ना खूब शाइनिंग मारेगी, और जो शाइनिंग मारेगी तो ये बहुत ज़्यादा चमकेगी। और चमकने के साथ क्यों, इसलिए कि जब फ्लावर में हम रेड कलर लगाएंगे तो रेड कलर बहुत ज़्यादा गोल्डन पे रेड कलर उठ जाएगा, और रेड कलर उठने के साथ ही वो खिल के सामने आ जाएगा। ये देखिए, नज़र आ रहा होगा आपको। देखिए, मैं आपको ये पूरा इसलिए बता रही हूँ कि ये हमारा काम नया है। हमने अभी जितनी कढ़ाइयाँ, जितना कुछ किया है वो सब हमारा सिंपल तौर पे काम था, सही है। अब ये थोड़ी सी आउटलाइन हमारे लिए कौन से ख़ास तौर पे थोड़ी सी दुशारी हो गई। उन बच्चियों के लिए बहुत अच्छा है जो बच्चे मेहंदी करना सीख रहे हैं या सीख चुके हैं या शौकीन थे और उन्होंने को, कोन पकड़ के मेहंदी सीखी भी है, तो उनके लिए तो बहुत अच्छा है, इसलिए कि उनको कोन पकड़नी आती है। जब कोन पकड़नी आती है तो वो आराम से ऐसे समझेंगे जैसे उन वो आंखें हम बनाएंगे ब्लैक से, पेंट के कलर से बनाएंगे। देखिए, अब हम रेड से फ्लावर को अंदर से फिल कर रहे हैं। अब अंदर से फिल कर रहे हैं तो आप देख रहे होंगे मैं कितना हाथ बचा बचा के काम कर रही हूँ कि मेरा रेड कलर कहीं गोल्डन की जो आपने हमने आउटलाइन बनाई हो उस पर ना चढ़ जाए, सही है ना। तो इस बात का ख्याल रखिएगा। और आपको मैंने बताया हुआ है कि आउटलाइन बनाने के लिए हम ज़ीरो नंबर का ब्रुश इस्तेमाल करते हैं, और ज़ीरो नंबर का ब्रुश इस्तेमाल करने के साथ अब हम यहाँ पे भी ये बारीक काम कर रहे हैं, इसीलिए हम ज़ीरो नंबर का ब्रुश इस्तेमाल करेंगे। जी, ये मैंने फूल में येलो कलर कर लिया है और ये जो बर्ड्स हमने बनाना है इस बर्ड्स में भी हम येलो कलर ही कर रहे हैं, सही है। अच्छा, देख, देख रहे होंगे आप कि येलो कलर में किस तरीके से कर रही हूँ। आउटलाइन जो हमारी गोल्डन है और हमने कोन की मदद से बनाई है, उससे हाथ बचा बचा के काम कर रही हूँ ताकि हमारी गोल्डन आउटलाइन ख़राब ना हो, ये ख़राब ना हो और फिर बुरा ना लगे कि कलर कोई उस पर चढ़ जाए। अच्छा, एक बात का और ख्याल रखिएगा आप कि अगर आपका कलर चढ़ जाता है तो आप दोबारा कोन से इसको सही कर सकते हैं, सही है। चलें, बहरहाल मेरा तो नहीं चढ़ा, लेकिन आप अपना देख लीजिएगा कि अगर आपका चढ़ता है तो आप दोबारा कोन से सही कर लीजिएगा। चलें, अब इसको हम पूरा मुकम्मल करें और मुकम्मल करने के साथ ही देखें, और फ्लावर तो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब फ्लावर कंप्लीट हो गया, अब हम लीफ में गोल्डन ही पत्तियां बनाएंगे। पत्ती बना ली, लेकिन हम इसको फिल नहीं कर रहे, इसलिए कि वैसे ही ये खूबसूरत लग रही है। और लेकिन इसके जो अंदर हम लाइनें बनाएंगे ना, वो हम ग्रीन से डाल देंगे, इसलिए कि कंट्रास्ट बेइंतहा खूबसूरत लगेगा, समझे। चलें, अब हम इसको कंप्लीट करते हैं। मेरा बर्ड्स और फ्लावर दोनों तैयार हैं। बर्ड्स मेरा येलो किया है और फ्लावर मैंने रेड किया है। लीफ मैंने ग्रीन की हुई है, पर होल आउटलाइन हमने कोन की मदद से गोल्डन की हुई है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई है। मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें और नए देखने वाले सब्सक्राइब करें। और शुक्रिया का मौका दें। रमज़ान का महीना है, बहुत अपना ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।